जैश्य अराम जैमत अलिए मित्रों आज हम आपसे चर्चा कर रहे हैं एक ऐशे विशेपर जिस व्यक्ती विशेश को लेकर के प्रतेक मानो मात्र दुखी है वह अपनी अनेक प्रकार की जीवन में आने वाली विसम परिस्थितियों में भी परिसान है अपनी राशी के अनुशार जिसकी जो राशी है उस राशी के अनुशार उस देवता का मंत्र करे तो वास्तों में उसके जीवन में आने वाली विशम परिस्थितियां भी सम में बदल जाएंगी और लाब होगा मित्रों सब्से पहले हम आपको बताएं मेसरासी, मेसरासी को किस दियोता का मंत्र जब करना चाहिए ओम हरीम स्रीम लक्ष्मी नारायनाय नमा इस मंत्र का जब मेसरासी के जातकों को करना चाहिए इसके बाद में बात करते हैं ब्रशबरासी के जातकों की ओम गोपालाय उत्तर ध्वजाय नमा ब्रशबरासी के जातकों को इस मंत्र का जब करना चाहिए मिथुन रासिके जात्र को आपके लिए भगवान क्रश्टन का मंत्र है ओम क्लीम क्रश्टन आये नमा इस मंत्र का आपको जब करना है करक रासिके जात्र को आपके लिए ओम हिरन गरभाय आशक्त रूपने नमा इस मंत्र का आपको जब करना है इस मंत्र का आपके लिए ओम तत्व निरंजनाय तारक रामाय नमा इस मंत्र का आपको जब करना है और ब्रश्चिक रासिके जातकों आपके लिए ओम नारायनाय सुर सिंग हाय नमा इस मंत्र का आपको जब करना है धनु रासिके जातकों ओम स्रीम देवकी क्रश्टनाय उर्ध शंताय नमा इस मंत्र का आपको जब करना है मकर रासिके जातकों आपके लिए ओम स्री वसलाय नमा इस मंत्र का जब करना है कुम रासिके जातकों आपके लिए ओम स्री उपेंद्राय अच्चुताय नमा इस मंत्र का जब करना है और बात करते हैं मीन रास के जातकों की तो मीन रास के जातकों आपको ओम, क्लीम, उद्ध, ध्रताय, उद्ध, धारिने, नमा इस मंत्र का जब करना है ध्यान ये रखें सभी रास के जातकों कि आपको जब मंत्र का जब करना है इश्टनान करके ही करना है प्राता कालीन या सायंग कालीन जब भी करें दीपग जला करके करें और 41 दिनों तट अगर आपने इस मंत्र का जब कर लिया तो आपके बने हुए जितने भी काम हैं वह बहुत अच्छे हो जाएंगे और जो बने हुए नहीं है वे बनने लगेंगे आपको लाब ही लाब होगा आपकी जैजेकारी होगी इसी तरह से एक सुन्दर वीडियों के साथ में फिर हम आपसे मुलाकात करते हैं तब तक दीजिए इजाज़त जैमातादी जैमाकंगे